माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों 20 जुलाई को सावन का तीसरा सोमवार है और साथ ही इस दिन अमावस्या तिथि है। ये अमावस्या सोमवार के दिन आ रही है, इसीलिए ये सोमवती अमावस्या है। 20 जुलाई को हरियाली अमावस्या है, यानी ये श्रावण मास की अमावस्या होने के कारण इसको हरियाली अमावस्या के नाम से भी जाना जाता है और ये बहुत ही शुभ संयोगों में आ रही है। इस दिन सर्वार्थ सिद्धि योग बन रहा है जो कि पूरा दिन बनेगा। पुनर्वसु नक्षत्र है और श्रावण सोमवार है। ये दिन स्नान दान करने के लिए बहुत ही विशेष होता है और इस दिन दीप पूजा भी की जाती है। इस अमावस्या के दिन की शुरुआत पुनर्वसु नक्षत्र के साथ होगी, लेकिन बाद में दिन में ये पुष्य नक्षत्र इसमें लग जाएगा और सोमवार के दिन अगर पुष्य नक्षत्र होता है तो उसे सोम पुष्य कहते हैं। साथ ही इस पूरे दिन सर्वार्थ सिद्धि योग जो बन रहा है वो बहुत ही शुभ है। यहाँ ऐसे बहुत से शुभ योग बन रहे हैं जो इस दिन को खास बना रहे हैं। तो इस दिन का आप फायदा उठा सकते हैं। इस सोमवती अमावस्या पर विशेष संयोग बनने से अनेक प्रकार के संकटों से मुक्ति आप पा सकते हैं। इस वीडियो में हम जानेंगे कि अपनी राशि के अनुसार आपको क्या उपाय किया करना चाहिए, भगवान शिव का किस तरह से विशेष रूप से अभिषेक करना चाहिए कि आपको हर तरह की परेशानियों से मुक्ति मिल जाए, क्योंकि संयोगों भरा दिन जो होता है वो अनेक वर्षों में एक बार आता है। तो सब कुछ हम इस वीडियो में जानेंगे, लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन है, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, पास में जो घंटी का बटन है उसको दबा दें ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। दोस्तों, ये सावन मास का तीसरा सोमवार भी है, तो इस दिन अमावस्या के होने के कारण आप किस तरह से अच्छे रिजल्ट पा सकते हैं, चलिए जानते हैं। तो चलिए जानते हैं। देखिए, जीवन की सबसे बड़ी आवश्यकता क्या होती है? धन होता है। धन के बिना सांसारिक जो ज़रूरतें हैं उन्हें पूरी करना मुश्किल होता है। और अगर आप भी आर्थिक संकट से जूझ रहे हैं तो आप इस दिन उपाय कर सकते हैं, क्योंकि ये श्रावणी सोमवती अमावस्या के दिन भगवान शिव का अभिषेक शुद्ध जल से और जल में कुछ शहद की बूंदें डालकर अभिषेक करने से इस दिन बहुत फ़ायदा मिलता है। इसके अलावा इस दिन शिव महिम स्तोत्र का पाठ यदि किया जाए तो आपको पैसों से संबंधित जो समस्याएं होती हैं वो दूर हो जाती हैं। और ये जो दिन है ये नौकरी में तरक्की करने के लिए, व्यापार व्यवसाय में लाभ पाने के लिए भी बहुत अच्छा है। तो इस दिन आप भगवान शिव पर तीन लोटे जल अर्पित ज़रूर करें और उस जल में अक्षत और मिश्री डाल लें। इसके बाद शिव जी को लाल पुष्प भी अर्पित कर दें और वहीं बैठकर शिव के पंचाक्षरी स्तोत्र का पाठ करें। इससे आपकी जो परेशानियां हैं दूर हो जाएंगी। चलिए अब हम जान लेते हैं कि राशि के अनुसार आपको इस अमावस्या पर किस तरह से लाभ मिल सकता है।
क्योंकि देखिए अमावस्या जो होता है वो कई तरह के कष्टों का निवारण करने के लिए होता है और ये श्रावण मास है तो देखिए और भी अधिक महत्वपूर्ण है और साथ ही नक्षत्र और योग इतने शुभ हैं। तो मेष राशि की बात करते हैं। मेष राशि के लोगों को इस दिन राई या फिर सरसों का तेल जो होता है, जिसको कड़वा तेल बोलते हैं, किसी गरीब व्यक्ति को दान में देना है। और लाल मसूर जो होती है, जो दाल होती है लाल मसूर, वो शिव जी को अर्पित करनी है। तो इन मेष राशि के लोगों को इन कार्यों को जरूर करना चाहिए। आपके जीवन में आ रही जो रुकावटें हैं, संकट हैं, वो दूर होंगे। वृषभ राशि की बात करते हैं। वृषभ राशि के लोगों को इस दिन भगवान शिव को मिश्री अर्पित करनी चाहिए और उसके बाद गरीबों को मिश्री का दान करना चाहिए, प्रसाद के रूप में बांट देनी चाहिए। इससे आपके जीवन में मिठास रहेगी और हर तरह की परेशानियां दूर होंगी। मिथुन राशि। मिथुन राशि के लोगों को गौशाला होती है, वहाँ हरा चारा दान करना चाहिए। अगर आपके आसपास कोई गौशाला है, आपको मिल जाएगी, तो वहाँ आप हरा चारा दान जरूर करके आएँ। आप चारा नहीं दे सकते हैं तो चारे के पैसे दान कर सकते हैं, लेकिन गौशाला में दान करना है तो ये आपके लिए बेहद अच्छा रहेगा। कर्क राशि। कर्क राशि के लोगों को इस दिन कच्चे दूध से शिवजी का अभिषेक करना चाहिए, क्योंकि कच्चे दूध से शिवजी का अभिषेक करना आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। एक तो आपकी राशि के जो राशि कर्क राशि जो है वो चंद्रमा की राशि होती है, तो यहाँ जो सफ़ेद चीज़ से अभिषेक किया जाता है वो बहुत ही प्रभावशाली होता है। इसके अलावा आप जो नेत्रहीन बालक होते हैं उनको मीठा दूध पिला सकते हैं या लस्सी पिला सकते हैं, कुछ भी सफ़ेद चीज़ आप पिला सकते हैं, बहुत ही प्रभावशाली ये आपके लिए रहेगा। सिंह राशि। सिंह राशि के लोगों को गरीबों को गेहूं दान करना चाहिए, या फिर आप अन्न गेहूं ना सही आप आटा दान कर सकते हैं, चावल दान कर सकते हैं, दाल दान कर सकते हैं। तो ये दिन आपके लिए बेहद खास रहेगा। तो सिंह राशि के लोगों को ये ज़रूर करना चाहिए। कन्या राशि के लोगों को बरगद का जो पेड़ होता है वहाँ जल अर्पित करें और उस पेड़ के नीचे बाजरा बखेर दें थोड़ा सा, तो ये आपके लिए बहुत अच्छा उपाय होगा। ये जो उपाय हैं ये अमावस्या के उपाय हैं, क्योंकि ये अमावस्या बहुत शुभ तिथि में आई है, सावन मास में आई है और सोमवार के दिन पड़ रही है, इसलिए ये सबसे अधिक फल देने वाली होगी और जल्द ही फल देने वाली होगी। तो अब बात करते हैं तुला राशि की। तुला राशि के लोगों को इस दिन गरीब कन्या जो होती हैं, छोटी कन्याएं, दस साल तक की कन्याएं, उनको दूध और दही का दान देना है। आप उनको दूध का दान कर सकते हैं या दही का दान कर सकते हैं या सफ़ेद मिठाई का दान कर सकते हैं। सफ़ेद मिठाई उसमें उनको बांट सकते हैं। तो तुला राशि के लोगों के लिए बहुत शुभ ये रहेगा, क्योंकि ये शुक्र की राशि है। वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के लोगों को इस दिन मछलियों को तालाब में या नदी में या जहाँ मछलियों को आप दाना डाल सकते हैं वहाँ उनको दाना जरूर डालें।
धनु राशि। धनु राशि के लोगों को किसी गरीब परिवार के लोगों को चने की दाल या बेसन से बनी हुई जो मिठाई होती है उसका दान करें उनको, या मिठाई ना सही तो आप चने की दाल दान भी कर सकते हैं। ये दान करने से आपके लिए बेहद शुभ रहेगा क्योंकि ये पीली दाल है और धनु राशि गुरु बृहस्पति की राशि है, तो इस दिन ये दान करना आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। मकर राशि। मकर राशि के लोगों को इस दिन पक्षियों को बाजरा डालना चाहिए या फिर एक पौधा, शमी का पौधा जो होता है वो आप रोपण कर सकते हैं, वो पौधा लगा सकते हैं, गमले में लगा सकते हैं या कहीं आप पार्क में जाकर लगा सकते हैं। तो शमी का पौधा आप लगाएं, आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। आपके राशि स्वामी शनि की कृपा आप पर बरसेगी और हर कष्ट से मुक्ति मिलेगी। कुंभ राशि। कुंभ राशि के लोगों को इस दिन पक्षियों के लिए पेपल, पीपल के पेड़ के नीचे चने की दाल डालनी चाहिए या फिर आप जो सतरंगी अनाज होता है, सात अनाजों का जो मिला हुआ होता है, वो आप पक्षियों के लिए पीपल के पेड़ के नीचे डाल सकते हैं। इसके अलावा एक काम और कर सकते हैं, एक नारियल लें, उसे अपने ऊपर से उतारें सात बार और उसे किसी जल में, बहते हुए जल में प्रवाहित कर दें। निश्चित रूप से हर तरह की नकारात्मकता दूर होगी और हर तरह के कष्ट से मुक्ति मिलेगी। मीन राशि के लिए बात करते हैं। मीन राशि के लोगों को इस दिन चींटियों के लिए आटा डालना चाहिए या फिर मछलियों को आटे की गोलियां खिलानी चाहिए। ये जो उपाय हैं ये आपके जीवन में परेशानियों से आपको बहुत अधिक रिलीफ दिलाते हुए नजर आएंगे। तो ये राशि के अनुसार आप उपाय कर सकते हैं। राशि के अनुसार यदि आप उपाय करते हैं तो निश्चित रूप से आपको इस दिन कई तरह के कष्टों से मुक्ति मिल सकती है और जीवन में मिठास आएगी। पैसे में आ रही जो रुकावटें हैं वो दूर होंगी। अब हम कुछ और चीज़ें जान लेते हैं जो इस दिन बहुत अच्छी होती हैं। देखिए, अगर आप सर्व सिद्धि प्राप्त करना चाहते हैं तो आपको क्या करना चाहिए, क्योंकि श्रावणी अमावस्या है तो इस दिन आपको रात्रि में शिवलिंग पर जल, गंगा जल और लाल चंदन से अभिषेक करना चाहिए। उसके बाद वहीं बैठकर महाकाल स्तोत्र का पाठ करना चाहिए। ये सिद्धि प्राप्त करने के लिए होता है। और अगर आप अपने जीवन में सुख सौभाग्य की वर्षा कराना चाहते हैं तो शिवजी का अभिषेक शक्कर से करने से जल में सुख सौभाग्य की प्राप्ति होती है। या तो आप शक्कर से जल अभिषेक कर सकते हैं शिव जी का, या फिर आप गन्ने का रस होता है उससे आप अभिषेक कर सकते हैं। इससे हमेशा जीवन में, दाम्पत्य जीवन में मिठास रहती है। इसीलिए इस चीज, इस कार्य को आप कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप अपना आकर्षण बढ़ाना चाहते हैं तो अपने आकर्षण को बढ़ाने के लिए क्या करना है, इसके लिए आपको जल में केसर मिलाना है और भगवान शिव पर इस अमावस्या के दिन अर्पित करें। इससे आपके आकर्षण में वृद्धि होगी, बल्कि आपके धन का भी आगमन, धन के आगमन भी के भी रास्ते आपके खुल जाएंगे। ये बहुत ही शुभ होता है। अगर आप निसंतान हैं, संतान की प्राप्ति पाना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, इस दिन भगवान शिव का अभिषेक शहद से करना है और शहद से भगवान शिव का अभिषेक करने से आपको रोगों से मुक्ति मिलती है, बल मिलता है, वृद्धि होती है और निसंतान दंपतियों को संतान प्राप्ति की जो प्राप्ति होने का लाभ आपको इस दिन मिलता है। तो इस दिन आप बहुत से कष्टों से मुक्ति पा सकते हैं इन उपायों को करके अपने भाग्य को प्रबल बना सकते हैं। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें। आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।